इसप्रेट में नालवड म मांध्य इसके बाने बताया जैसा कि आपको पहले पार्ट में आपको जो है नौर्बन के जो पार्ट हुआ करते ते कारापोरम और ह्मालिया तो कायापॉर्म के बारे में आज हम रिवालिया की चर्चा करेंगे निद्री दिया क्राइप करने किसे लेजर हिमादरी के लवर हिमालेया के नाज से विख्याद है हिमादरी की बात करें हिमादरी जो ये जो नौर्द लेंगा नौनटेशिंट के सबसे नौ्थ में, सबसे उपर टॉक मॉस्ट में ह confront माध्री रही जाते हैं और यह जो हैं लगभा सालों बर्व बर्व से, ढखा होता है चलिए बच्छो साथ की साथ इसकी बाद करें तो यहां पर अनेखों आपको छोट छोटे बड़े-बड़े पीक मिलेंगे जैसे नंदा देगी आपका जो है नंदा देगी हो गया उसके बाद आपका यह डॉल्हाउजी नंदा परवा यह सारा का सारा जो है वह आपको साथ करें तो कंचंचा जंधा कंचंचा जैन्दा जो पीख है वह मांटरी रेंश में ही आता है उसके बाद इमाजरीए लेंघ में प्रेमस एला को मिलीगा जिसमें से दो प्रणूख खिँमस्यों जो ग्लेसियर है वा है या मुनेट्рий और गंगोत्री तो यमनित्री से यमना नीवर निकलती है और गंगोत्री से गंगारी ग्लेसियर जा होता है तो ग्लेसियर जो है एक बहुत बड़ा जो है बर्फों का चट्टान होता है है ना और जो हमारे हिमाद्री रेज में है कि प्रमुत दूर तरह के ग्रेशियर जो है दिखने को मिलता है अनेको ग्लेशियर है और हमें जो जानना है और इसमें अनेको वैली है बहुत सारा वैली आपको दिखने को मिल जाएगा जैसे खास करके कास्मीर खुलू कांग्रा यह सम्मीर खुलू और कांग्रा तो यह कमाद जो है हिमाचर में आने वाली वैली है और अगर बात करें हम लोग ही इस्टेशन की तो नैनी ताल है नैनी ताल हो गए उसके बाद रानी फित हो गए दलावजी हो गए मसूरी हो गए ये सारा का सारा जो है आपके क्या है नैनी ताल डलावजी ये तमाम जो है वो एक हिल इस्टेशन है जो हिमाज़ रेंस में आता है अब अगर बात करें सिवालिकी तो ये इमालय का इसे फूर्ट स्टेव कहा गया है है और यह हिमालय का सबसे लोवर यानी की सबसे सवलें मौश्ट पार्टे में यह सिवालिक देखने को मिलता है जो की सालों हर जंगलों से घिरा हुआ रहता है बच्चों तो आपका हिमालया के तीनों लेज है वह आपका खतम हुई अब आपको ले जबते हैं नए वर्ड नए टॉपिक जो है तराई तराई क्या है तो तराई एक तरगा को तो खाई जैसा होता है जो सिवाली के ठीक बात जो है आपको देखने को मिल जाएगा यह पुरी तरह से खाई नुमा होता है बना हुआ इसके नीचे से लेकर ऊपर तक पूरी की तरफ पेट पौदे से कवर होता है पुरा तरफ से जन्गल नुमा बना होता है और यह तरही जो है आपको इसका जो लेंख है वो आपको से क्रों किलो मीटर में देखने को मिलती है इसका कुछ भाग आपको नेपाल से लेकर कुछ भाग आपको इंडिया तक देखने को मिलता है इसका कर दो डेखने को बिलता है तो यह तो है